हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो आज हम सीखेंगे Indian Music के बारे में। तो कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, सरगम कैसा होता है, सरगम कैसे बनाया जाता है, कैसे लिखा जाता है, तो स्वर क्या होता है, कोमल स्वर क्या होता है, तीव्र स्वर क्या होता है, सारी चीज़ें मैं आपको आज बता दूंगा। मैं वेस्टर्न एंड इंडियन दोनों का मिक्स करके आपको समझाने का ट्राई करूंगा। तो नेक्स्ट पार्ट में इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगा कैसे आप गानों पे इसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। तो पार्ट 1 है, अगर इस पे 50,000 व्यूज आता है इसका पार्ट 2 में लेके आऊंगा। तो काफी इंपॉर्टेंट लेसन है, अगर आप Indian Music को समझना चाहते हो, उसके बारे में स्टडी करना चाहते हो, आपको काफी हेल्प करेगा ये लेसन स्टार्ट करने के लिए। तो चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। हम पेपर पेन की ओर जाएंगे, पहले थोड़ा थ्योरी को समझेंगे। तो यहाँ पर जो म्यूजिक का नोट्स लिखा है, आपका टोटल 12 नोट्स होता है म्यूजिक में। इनको आप हिंदी में स्वर भी बोल सकते हो, ठीक है। तो आपका स्टार्ट होगा ए, देन बी फ्लैट, इसको आप ए शार्प भी बोल सकते हो। देन आपका आएगा B, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G and G sharp, ठीक है ना। तो जो फ्लैट होता है इसको हम कोमल स्वर भी बोलते हैं एंड शार्प को तीव्र स्वर, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया, स्वर बोलते हैं नोट्स को, फ्लैट को बोलते हैं कोमल एंड शार्प को तीव्र, ठीक है। देन आपका जो सरगम बनता है सा रे गा मा पा धा नि सा, इसको हम सप्तक बोलते हैं क्योंकि उसमें आपका 7 स्वर लगता है। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो सा रे गा मा पा धा नि सा, या फिर हिंदी में लिख सकते हो सा रे, ये आपको गा नहीं ग लिखना है, पर आपको गा बोलना पड़ेगा। मा पा, सेम आपका म प ध नी सा, पर इसको आपको मा पा धा नी सा बोलना पड़ेगा। एंड ये सा एंड ये सा में आपका एक ऑक्टेव का डिफरेंस रहता है, ये आपका हाई रहता है, इसलिए सा के ऊपर एक डॉट लगा रहता है आपका जो हाई सा पे, ठीक है। तो आपका पहला सा है, ये आपका नेक्स्ट सा, यहाँ पे डॉट लगा है, आप देख सकते हो, जिसका मतलब ये आपका हाई सा है। तो इन सब स्वर को या नोट्स को आप शुद्ध बोल सकते हो या नेचुरल बोल सकते हो। इंग्लिश में इसको नेचुरल बोलेंगे, हिंदी में इसको शुद्ध बोलेंगे, ठीक है। तो S H U D H मैंने छोड़ दिया, आप S H U D H लिख सकते हो या शुद्धा कुछ भी बोल सकते हो इसको। तो आप इनमें से किसी भी स्वर या नोट्स को सा बना सकते हो, जिससे कि वो उसका स्केल बन जाता है, सरगम बन जाता है, ठीक है। तो चलिए और थोड़ा डिटेल में देखते हैं। तो सरगम में जो स्वर बनता है, जो स्वर लगता है, वो आपका दो टाइप का होता है। तो पहले को बोलेंगे अचल स्वर या अचल swaras, कुछ भी आप बोल सकते हो, या फिर फिक्स्ड नोट्स। तो जो सा एंड पा है, इनको हम अचल swaras बोलते हैं या अचल नोट्स, कुछ भी आप बोल सकते हो।
जो कि शुद्ध रहता है। देन आपका जो रेस्ट नोट्स है रे गा मा धा नी, ये आपका विकृत या चल है, इनको आप चेंज कर सकते हो, इनका फ्लैट या साफ बना सकते हो, डैट इज आपका कोमल या तीव्र बना सकते हो, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है कोमल या फ्लैट नोट को रिप्रेजेंट कैसे करें Indian Music में। तो काफ़ी सिंपल है, आपको बस क्या करना है, उस नोट के नीचे एक ऐसे लाइन खींच देना है, जिससे पता चल जाएगा वो आपका कोमल नोट है या कोमल स्वर है। सेम तीव्र के लिए क्या करना पड़ेगा, उस नोट के ऊपर एक वर्टिकल लाइन आपको खींचना पड़ेगा। कोमल के लिए हॉरिजॉन्टल लाइन नीचे, तीव्र के लिए वर्टिकल लाइन ऊपर। तो काफ़ी सिंपल है, मैंने काफ़ी सिंपल रखा है आपको समझाने के लिए। आई होप आपको समझ में आ रहा है। देन यहाँ तक हो गया। तो चलिए देखते हैं इसको सरगम में कैसे रिप्रेजेंट करें। तो जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया, आप कोई भी नोट को सा ले सकते हो, तभी समझाने के लिए मैंने सी को सा रखा है, ठीक है। तो इसका सरगम बनाने के लिए या सप्तक निकालने के लिए हम एक फॉर्मूला यूज़ करते हैं, काफ़ी टाइम मैंने आपको बताया है। आपका फॉर्मूला है whole whole half whole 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 half. तो होल मतलब अगर आप एक एक नोट को स्किप करके आगे जाते हो, आपका बनता है whole note, that is C to D, D to E, E to F sharp, ये सब आपका होल नोट है। देन अगर आप एक एक नोट आगे जाते हो, आपका बनता है half note, that is C to C sharp, C sharp to D, E to F, ये सब आपका हाफ नोट है, ठीक है। तो सबसे पहले हम सी से स्टार्ट करेंगे, सभी नोट्स को लिख देंगे C, C sharp D, D sharp E, F, F sharp G, G sharp A, B flat B, C. Then इसका सप्तक निकालने के लिए या सरगम निकालने के लिए हम फॉर्मूला को यूज करेंगे। तो सी बन गया आपका सा, होल नोट ऊपर डी बन गया रे, होल नोट ऊपर ई बन गया गा, यहाँ से हाफ जाएंगे एफ पे बन गया मा, एफ से होल बन गया जी पा, जी से होल बन गया ए धा, ए से होल बन गया बी नी, बी से हाफ बन गया आपका सी सा। तो सा रे गा मा पा धा नी सा। तो आपका ये सा एंड ये सा में एक ऑक्टेव का डिफरेंस है, ये आपका लो है, ये हाई है, इसलिए इस सा के ऊपर हमने डॉट मार्किंग लगाया है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। देन आपका जो सा एंड पा है, आपका ये अचल या फिक्स नोट्स बोलते हैं इसको, तो इसको मैंने बॉक्स में रख दिया है अभी, इनको हम चेंज नहीं कर सकते। देन आपका जो सी शार्प है, इसको हम बोल सकते हैं कोमल रे, क्योंकि आपका सा फिक्स्ड है तो जो रे है उसको हम फ्लैट कर देंगे या कोमल कर देंगे। तो नीचे आप हॉरिजॉन्टल लाइन देख सकते हो, आपका बन गया कोमल रे। तो कहीं पे भी अगर आपका रे के नीचे एक लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो उसका समझ लीजिए वो कोमल या फ्लैट है, ठीक है। तो सेम यहाँ पे डी शार्प बनता है आपका कोमल गा। तो ऑलरेडी आपका रे यहाँ पे कोमल बन चुका है, इसको तीव्र नहीं कर सकते अभी। तो क्या करेंगे, आपका जो गा है उसको भी कोमल कर देंगे अभी। तो आपका जो ये नोट है इसको हम कोमल गा बोलेंगे, ठीक है। डी शार्प बनता है आपका कोमल गा।
सी स्केल में। सिमिलरली आपका यहाँ पे ई बन गया गा, जैसा हमने पहले किया था। एफ़ बन गया मा। देन आपका आएगा एफ़ शार्प जो कि बनता है आपका तीव्र मा। तो तीव्र के ऊपर आपको एक वर्टिकल लाइन देना छोटा सा, आप देख सकते हो माँ के ऊपर है तो ये बन गया आपका तीव्र मा। ठीक है? देन आपका आता है पा, जो कि फिक्स रहता है, इसलिए हम इसको कोमल नहीं किए। इसलिए हमने जो माँ था उसको तीव्र कर दिया। तो एफ़ शार्प बन गया आपका तीव्र माँ। पा आपका फिक्स्ड है। देन आपका आएगा कोमल धा। ठीक है, सिंपल अभी आप समझ सकते हो। तो आपका जो ए था उसको हमने फ्लैट कर दिया, जी शार्प कर दिया, जो कि बन गया आपका कोमल धा। देन आपका आएगा धा, देन आपका आएगा कोमल नी या बी फ्लैट, देन आपका आएगा नी, देन सा। इसको हम हाई सा बोलेंगे। तो ऐसा ही करके आप किसी भी नोट का सरगम या सप्तक निकाल सकते हो, उनका कोमल या तीव्र स्वर आप आराम से जान सकते हो। तो आई होप ये सेक्शन आपको समझ में आ गया अभी। तो चलिए थोड़ा गिटार की ओर चलते हैं। तो आई होप अभी आपको समझ में आ गया जो बेसिक थ्योरी है, तो कैसे नोटेशन को रिप्रेजेंट करते हैं Indian Music में, आपका तीव्र क्या है, कोमल क्या है, विकृत क्या है, अचल क्या है, चल क्या है। तो काफी सिंपल था, आई होप आपको समझ में आ गया है। तो नेक्स्ट पार्ट में हम क्या करेंगे, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल लेंगे एक सॉन्ग का, तो उसके सरगम को ब्रेक करेंगे, देखेंगे कौन कौन सा सुर आपका तीव्र है या कोमल है। ठीक है ना, काफी आपको मजा आएगा उसको स्टडी करने में। तो अभी हमने सी मेजर का स्वर या नोट्स निकाला, तो सी हमारा बना रूट नोट यहाँ पे, आपका डी बना रे, अगर आप सी शार्प लगा तो आपका बन जाता है ये कोमल रे। ठीक है ना, काफी इंटरेस्टिंग चीज है। देन आपका गा मा पा यहाँ पे बना ई एफ जी, तो अगर आप ई की जगह डी शार्प लगाते हो आपका बन जाता है ये कोमल गा, या एफ की जगह एफ शार्प लगाओगे आपका बन जाएगा तीव्र मा। तो ये सब गानों में कैसे यूज होता है हम इसको नेक्स्ट पार्ट में सीखेंगे। तो इनका यूज करके आप जो Indian Music है, Indian Classical Music है, उसको भी स्टडी कर सकते हो, जो कि वेस्टर्न म्यूजिक में मोड्स बोला जाता है। तो सेवन टाइप्स का मोड्स होता है, तो इंडियन क्लासिकल में इसको अलग नाम से बोला जाता है, जो कि हम आगे सीखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे रखते हैं। आई होप इससे फिफ्टी थाउजेंड व्यूज आए, ताकि इसका नेक्स्ट पार्ट मैं आपके लिए लेके आऊँ। तो जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि ये सब कंसेप्ट गिटार में शायद आपको ना मिले यूट्यूब पे। तो मैं ट्राई कर रहा हूँ आपको प्रोवाइड करने का फ्री में बिल्कुल, तो जरूर लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you for watching.